P W D S S R दो हज़ार बाईस तेईस, इसका इस्तेमाल करके हम ये ESTIMATE बना रहे हैं। इस ESTIMATE में अगर हम Measurement शीट देखेंगे तो हमारे चार आइटम अब तक हो चुके हैं, एक, दो, तीन और ये चार। उसके बाद अगर रेट एनालिसिस देखेंगे तो रेट एनालिसिस में भी देखिए आइटम नंबर एक, दो, तीन और चार हो चुके हैं। इसी तरीके से अगर मटेरियल की शीट देखेंगे तो यहाँ पे चार आइटम नहीं दिखाई दे रहे हैं। उसकी वजह यह है कि मेज़र मटेरियल की शीट में हम वही आइटम लेते हैं जिन्हें मटेरियल लगता है, और मटेरियल से हमारी मुराद cement, sand, crush metal, crush metal 40 M M, over size metal. Over size metal में हम तीन मेटल को पकड़ते हैं, 40 एम एम, 60 एम एम और 80 एम एम। रबल, इसे सोलिंग भी कहा जाता है, मुरुम और ब्रिक्स। इसके साथ साथ देखिए यहाँ पर स्टील भी है। और भी आइटम आ सकते हैं जैसे अर्थ वर्क या फिर स्टील वगैरह। और यहाँ पर देखो हमने टोटल किया है, सीमेंट की टोटल, सैंड की टोटल, क्रश मेटल की, इस तरीके से तमाम आइटम की हमने यहाँ पे टोटल की है। ये सीमेंट की क्वांटिटी है और ये जो क्वांटिटी है ये इस आइटम की क्वांटिटी है, बस यही फ़र्क है। अब यहाँ पर देखिए ये दोनों को मैं सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मर्ज करता हूँ। यहाँ पर मैं मैट्रिक टन टाइप करता हूँ, एम और टी, तो ये मैट्रिक टन हो गया। यहाँ पे मैं क्लिक करके कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल फैक्टर के नीचे कंट्रोल we करता हूँ, जिसकी वजह से यहाँ पर ये कॉपी हो गया। अब बिल्कुल यहाँ पर ये सैंड के फैक्टर पे यहाँ पर मैं क्यूबिक मीटर टाइप करता हूँ और ये दोनों को यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ, मर्ज करता हूँ। और अगर आप इस तरीके से देखिए मेरा कर्सर कैसा है, ऐसा माउस का बटन प्रेस करके अगर ऐसा ड्रैग करेंगे यहाँ तक जहाँ तक ज़रूरत है तो ये आ जाता है। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं नंबर टाइप कर दूँगा, क्योंकि ये जो ब्रिक है ये नंबर में मुझे लगते हैं। यहाँ पर देखो डबल क्लिक करेंगे और ये जो कॉस है हमारा ब्रैकेट है, है ना, मल्टीप्लाई करेंगे उस पर और 475 टाइप कर देंगे। ये बाद में मैं बताऊंगा क्या चीज़ थी। और ये जो टूर था राउंड हमारा उसको ज़ीरो कर देंगे और इंटर कर देंगे, तो ये ज़ीरो हो गया अभी, क्योंकि यहाँ पर कुछ लग ही नहीं रहा है। तो इस तरीके से ये चीज़ें आ गई है। अब ये हमारा Abstract शीट अगर देखेंगे तो इसमें एक, दो, तीन और चौथा अभी नहीं है, तो चौथे को देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ डॉटेड लाइन लाना है, तो मैं क्या करूँगा, पेज लेआउट साइज ए फोर, जिसकी वजह से देखो ये लाइन आ चुकी है यहाँ पर।
अब मुझे अगर चौथा आइटम बनाना है तो मेरे पास जो आइटम बने हुए हैं, देखो एक बना हुआ है, इसे भी कॉपी किया जा सकता है। ये दो बना हुआ है, इसे भी कॉपी किया जा सकता है। और ये तीन बना हुआ है, इसे भी कॉपी किया जा सकता है। तो कोई भी कॉपी कर सकते हैं। तो चलो मैं दो को कॉपी कर लेता हूँ। ये होम टैब है, ये कॉपी है और यहाँ पर क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। उसके बाद देखिए ये सिलेक्शन छोड़ना होता है, कीबोर्ड से एस्केप प्रेस कर देंगे। एक, दो, तीन तीन चीज़ों को पहले लेकर आते हैं, फिर बाद में और बात करेंगे। यहाँ इक्वल करते हैं, ये चार नंबर है, एंटर कर देंगे। यहाँ क्लिक करते हैं, इक्वल करेंगे, Measurement यहाँ क्लिक करके एंटर कर देंगे। इक्वल करना है, Measurement है और यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देंगे। इस पर क्लिक करके मैं यहाँ पर ऑटो फिट कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए आप, यहाँ क्वांटिटी है और उसके बाद रेट है और फिर यूनिट है। तो अभी यहाँ हम क्वांटिटी लेकर आते हैं, यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल Measurement और ये क्वांटिटी है, क्लिक किया और एंटर कर दिया। उसके बाद देखो यहाँ पर हमारा यूनिट है, यहाँ पर क्लिक करना होता है, इक्वल करेंगे। उसके बाद देखिए ये Measurement शीट है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और एंटर कर देंगे। यहाँ पर रेट होता है, ये देख सकते हैं आप डी के अंदर। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और ये रेट एनालिसिस है हमारा, यहाँ पर क्लिक करके एंटर कर देंगे। ये दोनों का कैलकुलेशन यहाँ पर होता है, अगर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ कैलकुलेशन दिखाई देता है। इस तरीके से Abstract शीट हमने बनाई है। कॉपी पेस्ट के सिवा कुछ भी नहीं है। Measurement के अंदर भी वही चीज़ें होती है, कॉपी पेस्ट के सिवा कुछ भी नहीं है। ये रेट एनालिसिस है, इसमें भी कॉपी पेस्ट के सिवा कुछ नहीं है। थोड़े से कंसेप्ट ज़रूरी है। अभी बाकी के शीट पे हमने काम नहीं किया है, इसलिए यहाँ पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ये Measurement शीट में एक आइटम और आज बना लेते हैं। कोई भी आइटम कॉपी किया जा सकता है। तो देखो मैं ये आइटम नंबर एक को कॉपी करता हूँ, यहाँ पर कॉपी करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और पेस्ट कर रहा हूँ। पेस्ट करने के बाद देखो ये सिलेक्शन छोड़ना है तो कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करेंगे। मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल, यहाँ पर क्लिक करूँगा और प्लस वन करके एंटर कर दूँगा। ये पाँच हो गया है। यहाँ क्लिक करने के बाद देखो मेरा कर्सर कैसा है बॉटम पर, माउस का बटन प्रेस करके मैं ऐसा ड्रैग कर रहा हूँ। यहाँ पर मेरा एसएसआर नंबर मुझे बदलना है तो मैंने डबल क्लिक किया, इसे सिलेक्ट किया और 6.36, 6.36 लिया है मैंने। यहाँ पर देखिए अब ये एसएसआर है हमारा। कंट्रोल एफ प्रेस करता हूँ मैं और यहाँ पे टाइप करता हूँ 6.36 या 6.36 और इंटर करता हूँ। इसे यहाँ से कट कर देता हूँ। तो देखो ये नहीं आया। अब उसने क्या किया, ये दूसरी चीज़ें दे दिया। तो क्या करेंगे, यहाँ माउस बटन, माउस का बटन प्रेस करके ऐसे ऊपर ड्रैग करेंगे, उसके करीब करीब आ जाएंगे छः के। तो ये छः के करीब आ गए हैं। यहाँ क्लिक करके जो कीबोर्ड के एरोज हैं उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो डाउन एरोज को मैं प्रेस कर रहा हूँ, तो इस तरीके से भी नीचे आ सकते हैं हम।
तो ये तो मेरा जो आइटम है ये 6.36 यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ मैं और ऐसे ड्रैग करके सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ और इसे सिलेक्ट करके कंट्रोल we करता हूँ। उसके बाद ये देखिए मैं टैब की का इस्तेमाल करता हूँ और ये स्पेसिफिकेशन है, डबल क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल सी। यहाँ पर डबल क्लिक करना है, आखिर में क्लिक करके हम कंट्रोल we कर सकते हैं। कंट्रोल we करने के बाद ये चीज़ यहाँ पर आ जाती है। अभी ये बराबर दिखाई नहीं दे रहा है तो यहाँ पर मैं माउस का बटन प्रेस करके इसे ड्रैग कर सकता हूँ, जिसकी वजह से ये बराबर हो जाता है। आप इसकी साइज़ छोटी भी रख सकते हैं। छोटी रखने के लिए क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे, रो हाइट पे क्लिक करेंगे और 40 टाइप करके एंटर कर देंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि आप 40 ही टाइप कीजिए, आपको जो पसंद हो कर सकते हैं। यहाँ से मैं क्लिक करके इसे निकाल देता हूँ और यहाँ से लेकर यहाँ तक क्लिक करके सिलेक्ट करके इसे यहाँ से निकाल देता हूँ। अब यहाँ पर आप देखेंगे इसका यूनिट है नंबर का, तो यहाँ पर मैं ESTIMATE में यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ नंबर टाइप कर दूँगा। तो इस तरीके से ये पाँच नंबर का आइटम हमारा साइन बोर्ड का था, जो हमने उसकी क्वांटिटी एक ली है। हम बाद में इसका Abstract बनाएंगे, रेट एनालिसिस बनाएंगे। मटेरियल नहीं लगता इसे तो मटेरियल की शीट में काम नहीं होगा। आने वाले वीडियो और लेक्चर में बाकी की चीज़ें देखेंगे। कल का थोड़ा सा रिवीजन ले लेते हैं। ये हमारी मटेरियल की शीट है, यहाँ पर सीमेंट है, ये सैंड है, क्रश मेटल है। तो मैंने देखो यहाँ कलर किया है सैंड को, तो इसे रॉयल्टी लगती है। इसी तरीके से ओवर साइज, रबल, मुरुम और भी चीज़ है जैसे अर्थ है, सॉइल है, उसे भी लगता है रॉयल्टी। तो अभी उसे नहीं देखेंगे हम क्योंकि हमारे ESTIMATE में यही चीज़ें आई है, तो इसके ऊपर बात करेंगे। देखो हमारे पास यहाँ रबल ज़ीरो है और मुरुम भी ज़ीरो है और ओवर साइज़ की ये क्वांटिटी है। तो अभी ख़ास तौर से हमारे पास तो ये दो चीज़ें हैं जिसे हमें रॉयल्टी लगेंगी। ये मेरे पास एसएसआर है, यहाँ पे मैं डबल क्लिक करके नाइन टाइप करता हूँ। सैंड के लिए अलग से रॉयल्टी दी गई है यहाँ पर देखिए, और ऑल अदर मिनरल्स के लिए अलग से रॉयल्टी का रेट दिया गया है यहाँ पर। तो ये रेट फिक्स है गवर्नमेंट की तरफ से, हमको यही रेट लेना पड़ता है। जब रेट फिक्स कर दिया गया है इसलिए हम यहाँ पर रेट एनालिसिस नहीं बनाते। हम दो चीज़ें आगे, आगे Measurement में बनाने वाले हैं, एक रॉयल्टी के लिए और एक क्वालिटी के लिए। तो इसका रेट एनालिसिस नहीं होता है क्योंकि देखिए यहाँ पर ये, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी रेट दे दिए गए हैं, इसलिए इसका रेट एनालिसिस नहीं होता है। और उसी तरीके से अभी मैंने बताया आपको कि रॉयल्टी के भी रेट दे दिए गए हैं, इसलिए इसका भी रेट एनालिसिस नहीं होता है। अब हम यहाँ पे रुकना चाहेंगे। आप जो भी सवाल पूछेंगे तो बिल्कुल पूछ सकते हैं। जो जो मैंने ESTIMATE के रिलेशन से आपको अभी तक बताई वो भी पूछ सकते हैं, आज की चीज़ें भी पूछ सकते हैं, कल की चीज़ें भी पूछ सकते हैं। पूछिए साहब।